Data analyst की बात करूं तो ये एक ऐसा कैरियर ऑप्शन है जिसके लिए कंप्यूटर साइंस डिग्री या coding background की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ तीन महीनों में ये सारे स्किल सीख सकते हो और सक्सेसफुली अपना कैरियर डेटा साइंस फील्ड में स्टार्ट कर सकते हो या स्विच कर सकते हो। Hi folks, मैं हूं ऋषभ और इस वीडियो में बात करेंगे कि आप एक data analyst कैसे बन सकते हैं। इस वीडियो में मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया है कि आपको कौन कौन से स्किल्स सीखने होंगे, ये स्किल्स आप कहाँ से सीख सकते हैं, साथ ही साथ एवरेज सैलरी डिस्कस करिए एक data analyst के लिए और फाइनली वीडियो के एंड में रिज्यूमे और इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए भी रिसोर्सेज और टिप्स शेयर किए हैं। तो चलिए data analyst बनने का सफ़र शुरू करते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये roadmap थ्री मंथ्स का होगा और इसको मैंने एकदम स्क्रैच से बनाया। स्क्रैच से मतलब इस roadmap को कोई स्टूडेंट फॉलो कर सकता है या कोई फ्रेशर या कोई वर्किंग प्रोफेशन जो अपना कैरियर स्विच करना चाहता है वो भी इस roadmap को ईजिली फॉलो कर सकता है। और इस roadmap को मैंने स्ट्रक्चर और डिटेल तरीके से बनाया क्योंकि मेरा खुद का पाँच साल का वर्किंग एक्सपीरियंस है डेटा साइंस फील्ड में और ये सारी चीज़ें जो कि आपको इस roadmap में मिलेगी। तो यहाँ पर आता है सबसे पहला पॉइंट कि data analyst करते क्या है। तो अगर सिंपल टर्म्स में बताऊं तो data analyst एक बिजनेस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं डेटा की मदद से, है ना। और यहाँ पे मैंने डेटा एनालिसिस प्रोसेस को सिक्स स्टेप्स में डिवाइड किया है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। तो चलिए इस roadmap को स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला स्किल हम लोग को सीखना होगा वीक वन और वीक टू के अंदर वो है एक्सेल। अब काफ़ी लोग बोलते हैं कि एक्सेल आउटडेटेड हो चुका है क्योंकि और मार्केट में बहुत सारे टूल्स आ गए जिनकी हेल्प से आप डेटा एनालिसिस कर सकते हो। बट यहाँ पे मैं एक्सेल रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि सबसे पहला पॉइंट, इसको चलाने के लिए आपको कोई coding स्किल नहीं चाहिए, इसको कोई भी बंदा चला सकता है। दूसरा चीज़ है कि अगर आपके पास कोई स्मॉल क्वांटिटी का डेटा है तो आप उसके ऊपर तुरंत एनालिसिस कर सकते हो कंपेयर टू कोई अदर टूल, है ना। तो एक्सेल काफ़ी हैंडी टूल है और इसको आप डे टू डे पर्पस में जरूर यूज़ करोगे, चाहे आप कितने भी सीनियर हो जाओ, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ टॉपिक्स दिए हैं, आपको सिर्फ इतने टॉपिक्स ही पढ़ने हैं, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है फर्स्ट एंट्री लेवल जॉब के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिक फार्मूलाज मैंने बताए हुए हैं, एडवांस कुछ फार्मूलाज बताए हुए हैं, तो उनको आप देख सकते हो। यहाँ पे कुछ ऑपरेशन है जो कि एक्सेल की हेल्प से किया जा सकता है, तो वो भी आप सीख लीजिए, जैसे कि रिमूव डुप्लीकेट्स, कंडीशनल फॉर्मेटिंग हो गया। इसके बाद यहाँ पे मैंने चार्ट्स, फिल्टर्स, डेटा सॉर्टिंग और स्लाइसर्स के बारे में बताया, तो ये भी आप सीख सकते हो। और लास्ट में आपका पिवट टेबल और पिवट चार्ट्स आता है। यहाँ पे मैंने एक पॉइंट लिखा हुआ है कि आप वीबीए और मैक्रोस को आप इग्नोर कर दीजिएगा। ऐसा इसलिए मैं आपको इसलिए मना कर रहा हूँ क्योंकि धीरे धीरे वीबीए का यूज़ कम होते जा रहा है। और दूसरा चीज़, जितना समय आप वीबीए सीखने में लगाओगे उससे अच्छा है कि आप कोई और इंपॉर्टेंट स्किल पे ध्यान दो। और उसी के नीचे एक्सेल सीखने के लिए मैंने डिफरेंट रिसोर्सेज शेयर किए हैं, तो आप देख सकते हो। अगर आपको एक्सेल वन वीडियो में सीखना है तो यहाँ पे मैंने लिंक दिया उसका, यहाँ पे कंप्लीट प्ले लिस्ट है जहाँ पे आप एक्सेल सीख सकते हो। साथ ही मैंने गूगल टेम्पलेट गैलरी का लिंक शेयर किया है, यहाँ पे आपको डिफरेंट टेम्पलेट्स मिल जाएंगे जिनकी हेल्प से आप एक्सेल अच्छे से सीख सकते हो। और लास्ट में मैंने एक फुल प्रोजेक्ट भी शेयर किया है, तो वहाँ से आप एक एक्सेल में फुल प्रोजेक्ट भी बना सकते हो। अब जो हमारा नेक्स्ट स्किल आता है वो है मैथ्स और स्टैटिस्टिक्स का। तो यहाँ पे भी मैंने अगेन कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिए हैं, आपको इसमें ज़्यादा समय लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको कुछ लिमिटेड टॉपिक ही सीखने होते हैं data analyst जॉब के लिए, तो वो आप सीख सकते हो, बाकी आपको समय इस पर वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। तो आप देख सकते हो जो टॉपिक्स मैंने बताए बेसिक मैथ्स के और बेसिक स्टैटिस्टिक्स के, तो ये टॉपिक अगर आप सीख लोगे तो आपके लिए मोर देन इनफ है। अब इनको कहाँ से सीखना है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे अगेन रिसोर्सेज शेयर किए हैं। तो यहाँ पे आपको कंप्लीट एक सिक्स आवर्स का कोर्स है जो कि कृष्ण नायक के चैनल पर है, काफ़ी अच्छा कोर्स है ये, ठीक है। इसके अलावा एक स्टेटिस्टिक्स का है ट्यूटोरियल जो कि सिंपली लर्न का है, वो भी यहाँ पे मैंने लिंक शेयर किया है।
अब यहाँ पे मैं आपके लिए कुछ नेक्स्ट स्टेप्स दे रहा हूँ या नेक्स्ट पॉइंट बता रहा हूँ। जैसे ही आपके दो वीक कंप्लीट हो जाएंगे तो आप इन पे काम कर सकते हो। सबसे पहला चीज़, आप लिंक्डइन का प्रोफाइल बनाइए। अगर आपने अभी तक प्रोफाइल नहीं बनाया तो आप लिंक्डइन का प्रोफाइल बनाइए, क्योंकि ये जॉब लेने में आज के समय में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसके अलावा भी और भी काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं जो कि अभी हम लोग आगे वीडियो में देखेंगे। यहाँ पे मैंने एक और चीज़ आपको बताया कि आप एक्सेल का एक फुल प्रोजेक्ट बनाइए और उसको प्रोजेक्ट सेक्शन में जाके लिंक्डइन में आप ऐड करिए, ठीक है। और लास्ट चीज़ मैं आपको एक ऑप्शन दे रहा हूँ, या आप चाहो तो कर सकते हो, आ, ये है कि आप गिटहब का अकाउंट बनाइए। तो ये हो गया हमारा वीक वन और वीक टू कंप्लीट। अब चलते हैं हमारे वीक थर्ड पर। तो आप देख सकते हो वीक थ्री, वीक फोर और वीक फाइव, इसको कंबाइन करके मैंने यहाँ पे एक चीज़ सीखने को बोला आपको, वो है सीक्वल। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्किल है क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम आप सीक्वल पे काम करते हो, क्योंकि आपका जो डेटा होता है वो एक डेटाबेस में स्टोर होता है और उसको एक्सेस करने के लिए आप सीक्वल का यूज़ करते हो। तो अगर एकदम सिंपल टर्म से समझाऊं तो जैसे हम लोग आपस में बात करने के लिए किसी लैंग्वेज का यूज़ करते हैं, उसी तरह अगर मुझे डेटाबेस से बात करना है तो हम लोग सीक्वल का यूज़ करते हैं। तो ये एक तरह का लैंग्वेज होता है डेटाबेस से बात करने के लिए, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट शेयर करी है, आप सिर्फ इतना पढ़ो आपके लिए इतना काफ़ी होगा। तो यहाँ पे मैंने बेसिक क्वेरीज बताई है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे मैंने कुछ एडवांस क्वेरीज बनाए हैं तो उसको पर भी आप काम कर सकते हो। और यहाँ पे लास्ट में मैंने बताया कि आपको ज्वाइन सीखने और सिर्फ चार तरह के ज्वाइंस। अब यहाँ पे रिसोर्सेज है सीक्वल सीखने के लिए, तो अगर आपको वन वीडियो के अंदर सीक्वल सीखना है तो यहाँ पे मैंने रिसोर्स दिया। अगर आपको प्लेलिस्ट से सीखना है तो यहाँ पे प्लेलिस्ट भी दिया हुआ है। इसके अलावा अगर आपको किसी वेबसाइट के थ्रू जाके सीक्वल सीखना है तो वो भी मैंने यहाँ पे आपको दिया है। तो एक डब्ल्यू थ्री स्कूल्स करके वेबसाइट है, तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारे अच्छे रिसोर्सेज मिल जाते हैं। तो एक बार मैं जल्दी से आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सीक्वल का ट्यूटोरियल है। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देखो सब कुछ है, इंट्रो है, सिंटेक्स है, सेलेक्ट स्टेटमेंट है, डिस्टिंक्ट सेलेक्ट है, ठीक है। सारी बेसिक चीज़ यहाँ पे आपको सीक्वल का मिल जाएंगे और यहाँ पे आप जाके उनको सीख सकते हो, ठीक है। और एक और मैंने यहाँ पे पोर्टफोलियो प्रोजेक्ट बनाने के लिए आपको सीक्वल का दिया है। इसके अलावा अगर आपको सीक्वल प्रैक्टिस करना है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि मैं सीक्वल प्रैक्टिस कहाँ से करूँ, तो ये वेबसाइट है आपके पास, यहाँ पे जाके आप सीक्वल प्रैक्टिस कर सकते हो। और सबसे बेस्ट पार्ट क्या है कि इन वेबसाइट को आप मोबाइल के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो डब्ल्यू थ्री स्कूल्स है, हैकर रैंक है, एट वीक सीक्वल चैलेंज है और डेटा ल्यूमर है। तो यहाँ पे अगेन मैं आपको जैसे ये सीक्वल कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद अगेन मैं आपको यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप बता रहा हूँ। सबसे पहला चीज़, आप सीक्वल का प्रोजेक्ट बनाइए और उसको रिज्यूमे में ऐड करिए, ठीक है। मतलब लिंक्डइन पे ऐड करिए, रिज्यूमे में ऐड करिए। अगर आपने गिटहब अकाउंट बना लिया तो आप वहाँ पे भी ऐड कर सकते हो, वो काफ़ी अच्छा रहेगा आपके। और दूसरा चीज़, जो आपने लिंक्डइन का अकाउंट बनाया ना, वहाँ पे जाके आप डिफरेंट लोगों से कनेक्ट कर लिए जो आपके इंडस्ट्री के हैं। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सिर्फ स्किल सीखने से कुछ नहीं होगा। आप, आप सब कुछ सीख गए बट अगर आपको जॉब नहीं मिलेगा तो क्या करोगे यार सीख के सब चीज़ें। सीखने के साथ ही साथ आप बाकी लोगों से कनेक्शन बनाइए, तो उससे आपको दो फायदा होगा। एक तो आपका लर्निंग और ज़्यादा एडवांस होगा क्योंकि वो लोग इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं पोस्ट के थ्रू या जो भी वो लोग वीडियोज़ ऑडियोज़ डालते हैं उसके थ्रू शेयर करते हैं। दूसरा चीज़, अगर आपको कनेक्शन आपका स्ट्रॉन्ग है तो कल को अगर आपको जॉब चाहिए तो आप रेफरल ले सकते हो, या आपको पता लग सकता है कि इस कंपनी में जॉब निकला है तो वहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, है ना। तो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। दो मिनट का काम है यार। इंस्टाग्राम पे हम लोग कितना समय बर्बाद करते हैं, इसको रिक्वेस्ट भेजते हैं, उसको भेजते हैं, काफ़ी जगह से ब्लॉक भी हो जाते हैं। तो उससे अच्छा है कि आप लिंक्डइन पर रिक्वेस्ट भेजिए, तो आपके फ्यूचर के लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो इस तरीके से हमारे टोटल फाइव वीक्स कंप्लीट हो चुके हैं। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीक और नेक्स्ट स्किल पर।
तो अभी वीक सिक्स और वीक सेवन है जिसमें हम लोग बी आई टूल्स पर काम करेंगे। अब बी आई टूल्स क्या होते हैं? बिजनेस इंटेलिजेंस टूल्स होते हैं और इसके अंदर दो सबसे ज़्यादा यूज़ है, इसके अलावा भी काफ़ी सारे टूल्स हैं, पर जो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं वो है एक पावर बी आई और दूसरा टैबलू। यहाँ पे मैंने एक नोट पॉइंट दिया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी लोग भड़क जाते हैं इसको देख के। आ, मेरा पर्सनल ऐसा मानना है कि अगर आप बिगनर हो, आपको कोई बी आई टूल कुछ भी नहीं आता है, तो मैं ऐसा आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पावर बी आई सीखिए इंस्टेड ऑफ टैबलू, ठीक है। आ, इसके जो मेरा रीज़न जो मुझे लगता है कि पावर बी आई का डिमांड धीरे धीरे इंक्रीज़ होता जा रहा है क्योंकि वो लोग काफ़ी जल्दी जल्दी अपडेट्स दे रहे हैं और उसको जो क्लाउड के साथ यूज़ करने में भी काफ़ी ईजी होता है क्योंकि काफ़ी जगह माइक्रोसॉफ्ट का अज्यूर यूज़ होता है जो कि क्लाउड प्लेटफॉर्म है, तो वहाँ से आप ईजिली कनेक्ट करके डैशबोर्ड चार्ट्स बना सकते हो। दूसरा चीज़, ये काफ़ी सिमिलर होता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की तरह, है ना। तो आप एक्सेल तो सीख ही रहे हो, तो पावर बी आई भी आपका एक तरीके से प्रिपेयर हो जाता है। तो इसलिए मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन रहेगा या सजेशन रहेगा कि आप पावर बी आई सीखिए। बट मैं यहाँ पे दोनों के रिसोर्सेज शेयर कर रहा हूँ, तो अगर आपको टैबलू सीखना है तो वो भी आप उस पर भी जा सकते हो, ठीक है। तो बात करते हैं सबसे पहले पावर बी आई का। तो इसके लिए जो रिसोर्सेज है वो है, सबसे पहले मैंने एक रोड मैप बनाया था, मेरे चैनल का वीडियो ये, तो एक रोड मैप बनाया था इसमें मैंने बताया था कि आप पावर बी आई कैसे सीख सकते हो, कहाँ से सीख सकते हो। तो उसमें भी काफ़ी सारे रिसोर्सेस हैं और काफ़ी सारे पॉइंट्स मैंने शेयर किए हैं, तो वो आप देख सकते हो अगर आपको देखना है तो। दूसरा चीज़, अगर आपको सिर्फ सिर्फ पावर बी आई के ट्यूटोरियल देखना है तो ये एक चैनल है यूट्यूब का, इसके पास काफ़ी अच्छे इसने बनाए वीडियोस। इसके अलावा यूडेमी का कोर्स है तो वो भी मैंने यहाँ पे शेयर किया है। और फाइनली मेरे चैनल पे भी एक पावर बी आई का फुल ट्यूटोरियल आएगा, जिसमें मैं एकदम एंड टू एंड प्रोजेक्ट बनाऊंगा, एकदम बेसिक से लेके एंड तक। तो उसको आप देख के दो फायदा होगा, एक तो आप पावर बी आई सीख जाओगे, दूसरा आप प्रोजेक्ट को भी अपने प्रोफाइल में ऐड कर सकते हो, ठीक है। बहुत जल्दी आने वाला है, उस पर काम कर रहा हूँ मैं। तो फ्यूचर में इस चैनल पर मैं और भी data analyst से रिलेटेड वीडियोस डालता रहूँगा, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसके अलावा अगर आपको पावर बीआई के projects बनाने हैं तो उसके लिए भी अलग से मैं आपको यहाँ पे रिसोर्सेज शेयर कर रहा हूँ। और यहाँ पे मैंने एक नोट पॉइंट डाल दिया कि ये सिर्फ एग्जाम्पल पर्पज़ के लिए है, बाकी आप खुद से भी ढूंढ सकते हो projects, मतलब ऐसा नहीं कि यही करना है, आप कोई और भी कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं टैबलू का। तो टैबलू के लिए भी यहाँ पे जितने भी रिसोर्सेस हैं वो सारे मैंने शेयर कर दिए हैं। ज़्यादातर इसमें यूट्यूब की वीडियोज़ हैं तो वहाँ से आप सीख सकते हो। अगर यूडेमी का आपको कोई कोर्स करना है जो कि सर्टिफिकेशन कोर्स है तो आप यूडेमी की वेबसाइट से कर सकते हो। हाँ, एक नोट पॉइंट बता देता हूँ मैं, काफ़ी लोग बोलते हैं यूडेमी के कोर्सेज बहुत महंगे हैं। यार आ, उस पर ऑफर चलता है तभी आप उसको लीजिए, तो वो आपको साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये का कोर्स पड़ता है रफली, है ना। अगर आपको टैबलू पे प्रोजेक्ट बनाने तो अगेन यहाँ पे मैं कुछ लिंक शेयर कर दे रहा हूँ, तो आप उनकी हेल्प से प्रोजेक्ट भी बना सकते हो। तो इस तरीके से हमारा वीक सेवन भी कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट वीक पर जो कि होगा एट नाइन टेन। तो इस वीक में हम लोग जो नेक्स्ट स्किल सीखेंगे वो होगा प्रोग्रामिंग स्किल। अब काफ़ी लोग इसमें भी कन्फ्यूजन में रहते हैं कि data analyst जॉब के लिए प्रोग्रामिंग की ज़रूरत है कि नहीं। तो यार अगर मुझसे आप पर्सनली पूछोगे तो ज़रूरत है, क्योंकि आज के समय में इतना ज़्यादा कंपटीशन हो गया है, जॉब लिमिटेड है, बट जो जॉब के एप्लीकेंट्स है, जो जॉब अप्लाई करने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा है। तो अगर आपको भीड़ में से बाहर होना है तो आपको प्रोग्रामिंग आना चाहिए। दूसरा चीज़, जैसे जैसे हम लोग फास्ट एनवायरनमेंट में बढ़ते जा रहे हैं, काफ़ी चीज़ों को ऑटोमेट किया जा रहा है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे फायदे होते हैं कि अगर आपको data analyst से फ्यूचर में मशीन लर्निंग इंजीनियर या आपको डेटा साइंटिस्ट बनना है तो अगेन आपको पाइथन काफ़ी हेल्प करेगा।
तो ये सब चीज़ें रीजंस के कारण मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप पाइथन सीख लो। तो यहाँ पे कुछ टॉपिक्स हैं जो पाइथन के अंदर आपको सीखने चाहिए और आपको प्रो लेवल पे नहीं जाना, मैं फिर से बता रहा हूँ, आपको बेसिक या इंटरमीडिएट लेवल तक ही सीखना है। तो यहाँ पे कुछ टॉपिक्स हैं जो कि बेसिक टॉपिक्स के अंदर आते हैं। कुछ पाइथन की लाइब्रेरीज हैं जो आपको आनी चाहिए और इंटरव्यू में आपसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो पांडा से पूछे जाएंगे, क्योंकि जो मैटप्लॉटलिब है ये एक तरह का डेटा विजुअलाइजेशन लाइब्रेरी होती है, तो इसमें आपसे कुछ ज़्यादा नहीं पूछेंगे, बेसिक चीज़ें ही पूछते हैं। बट पांडास आपको अच्छे से आनी चाहिए। तो पांडास क्या होता है, जैसे आप एक्सेल या सीक्वल के अंदर आप टेबल्स पे काम करते हो, तो वैसे ही अगर पाइथन में आपको टेबल्स के ऊपर काम करना है, डेटा फ्रेम के ऊपर काम करना है, तो उसके लिए हम लोग पांडास लाइब्रेरी को यूज़ करते हैं। पांडास के अंदर क्या क्या सीखना है तो उसका भी लिस्ट मैं यहाँ पे शेयर कर दे रहा हूँ, तो वहाँ से आप सीख सकते हो। और मैटप्लॉट के अंदर क्या क्या सीखना है तो वो भी यहाँ पे मैंने शेयर कर दिया आपको। अब ये सारे चीज़ें कहाँ से सीखनी है तो उनके रिसोर्सेज मैं यहाँ पे शेयर कर दे रहा हूँ आपके साथ। अगर आपको पाइथन सीखना है एकदम स्क्रैच से तो ये एक रोड मैप है जहाँ पे आप देख सकते हो कि आप कैसे ईजिली पाइथन सीख सकते हो आप। इसके अलावा अगर आप कोई बिगनर हो, आप पाइथन हिंदी में सीखना चाहते हो तो ये कोड विथ हैरी पे एक वीडियो है। नेक्स्ट है आप यूडेमी में आप पाइथन का कोर्स करना चाहो तो वहाँ से कर सकते हो। डब्ल्यू थ्री स्कूल एक वेबसाइट है, जैसे मैं आपको उसका दिखाया था एसक्यूएल का, सेम टू सेम पाइथन का है, तो एक बार मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे बेसिक पाइथन के ट्यूटोरियल है। लेफ्ट साइड में आप देखो यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है, वेरिएबल क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होते हैं, ठीक है, कास्टिंग क्या होता है, स्ट्रिंग क्या होता है, बुलियंस क्या होता है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, तो उनकी हेल्प से भी आप सीख सकते हो। इसके अलावा अगर आपको पांडास और मैटप्लॉटलिब सीखना है तो एक बार आप पाइथन सीख जाओ, उसके बाद आप इन लाइब्रेरीज पे आना, तो उसके लिए भी यहाँ पे मैंने रिसोर्सेज शेयर किए हैं, तो उनकी हेल्प से भी आप सीख सकते हो। और इसी में लास्ट में आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने कुछ पाइथन के प्रोजेक्ट शेयर किए हैं, ठीक है, तो आप इनको भी बना सकते हो। और यहाँ पे एक वेबसाइट मैंने शेयर किया है, कैगल फ्री डेटा सेट। तो अगर आपको कोई खुद का डेटा सेट चाहिए, चाहे आप एक्सेल पे काम करो या सीक्वल पे या पावर बीआई पे, कहीं पे भी आप काम करना चाहते हो, आपको डेटा सेट चाहिए तो ये वेबसाइट आपको फ्री का डेटा सेट देती है, ठीक है। मैं आपको एक बार जल्दी से दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के डेटा सेट अवेलेबल है, ठीक है। आपको <laughs> जैसे अभी आजकल अडानी का बहुत चल रहा है, अडानी स्टॉक्स का ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हो अडानी का डेटा भी आ गया है। और अगर आपको खुद का कोई डेटा सेट सर्च करना है तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हो। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने आपको बोला है कि एक पाइथन का full end to end project बनाना है, और यहाँ पे जैसे ही आप आओगे आपका 80% जो रोड मैप है वो कंप्लीट हो जाता है, मतलब टेक्निकल चीज़ें आपकी सारी कंप्लीट हो गई है। तो इसके बाद हमारे पास लास्ट के दो वीक बचते हैं, वीक 11 और वीक 12, ठीक है। तो वैसे ही इसके बाद हमारे थ्री मंथ्स कंप्लीट हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप सॉफ्ट स्किल पे काम करिए। और जो पांच मेन सॉफ्ट स्किल जो मेरे हिसाब से हैं, एक तो हो गया आपका कम्युनिकेशन स्किल, दूसरा एनालिटिकल स्किल, तीसरा है problem solving skill, story telling और बिजनेस अंडरस्टैंडिंग। सबसे पहला चीज़, अगर आप इंटरव्यू देने जाओगे आपका कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है तो कितना भी अच्छा टेक्निकल हो कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको, ठीक है। तो आपको इंग्लिश आनी चाहिए। काफ़ी लोग मुझसे कमेंट में पूछते हैं कि ऋषभ भैया मुझे इंग्लिश नहीं आती, क्या मैं जॉब में जा सकता हूँ? या देखो ऐसा है कि मुझे हिंदी आती है, आप मुझसे इंटरव्यू हिंदी में दे सकते हो, बट जब आप बेंगलोर जाओगे या आप किसी और सिटी स्टेट में जाओगे जिसको हिंदी नहीं आती, उससे क्या करोगे आप? उसको तो हिंदी सिखाओगे नहीं ना। तो उस केस के लिए कॉमन लैंग्वेज है जिस पे आप काम कर सकते हो। अब ये सब चीज़ें कैसे सीख सकते हो, तो इसके लिए मैंने आपको कुछ रिसोर्सेज बताए जिस पे आप काम कर सकते हो, या कुछ पॉइंट्स हैं। सबसे पहला चीज़, आप जो लेटेस्ट ब्लॉग्स हैं वो आप डेटा साइंस के वो सब सीखिए, तो उनसे आप काफ़ी सारे ये सब जो सॉफ्ट स्किल्स हैं ये आपके कवर हो जाएंगे।
और इसके अगर कुछ एग्जाम्पल मैं शेयर करूँ तो एक वेबसाइट है टूवर्ड्स डेटा साइंस, ठीक है। आप उस वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे काफ़ी सारे लेटेस्ट अपडेट आते हैं डेटा साइंस रिलेटेड, तो वहाँ से आप ये सब चीज़ें पढ़ सकते हैं, सीख सकते हैं। आप न्यूज़ वेबसाइट्स का हेल्प ले सकते हो, आप लिंक्डइन लर्निंग पे जा सकते हो, ये फ्री होता है, काफ़ी सारे उसमें रिसोर्सेज फ्री हैं, तो वहाँ से भी आप काफ़ी सारी चीज़ें सीख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आप पॉडकास्ट देख सकते हो, ये जो आप बाकी सब चीज़ों पे रील सारा दिन देखते हो उससे अच्छा है कि आप पॉडकास्ट देखो। आप इंटरव्यूज़ देख सकते हो, यूट्यूब पे काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ मिल जाएंगे आपको। इसके अलावा लास्ट पॉइंट है कि जैसे ही आप ये सारे टेक्निकल स्किल सीख जाओगे या आप कोई भी नया स्किल सीखते हो तो आप लिंक्डइन पे या किसी प्लेटफॉर्म पे शेयर करिए। उससे फ़ायदा ये होता है, शेयर करने से जितना आप शेयर करोगे उतना आप ग्रो करोगे, ठीक है। ये पर्सनली मैंने भी देखा है। अब जो हमारा लास्ट स्टेप आता है वो है रिज्यूमे और इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। तो अगेन जो रिज्यूमे प्रिपरेशन के लिए है उसके लिए एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना कि आप कितना भी अच्छा रिज्यूमे बना लो वो परफेक्ट नहीं होता। आप जो भी रिज्यूमे बनाओगे उसको आप प्रोफेशनल टेम्पलेट की हेल्प से बनाइए और एक पेज का बनाइए, क्योंकि आप फ्रेशर हो अभी, आप उसमें दुनियादारी मत दिखाइए। इसके अलावा जो भी आपने सीखा है अभी तक इस वीडियो में, जो जो मैंने स्किल्स बताया, तो वो सभी कुछ आप अपने रिज्यूमे में ऐड करिए, ठीक है। आ, सारे स्किल्स हो गए, सॉफ्ट स्किल्स, टेक्निकल स्किल्स, वो सब आप ऐड करिए। अगर आपने कोई कोर्स या कोई सर्टिफिकेट किया तो आप उनको भी ऐड करिए। हाँ, जो कि मैंने आपको बताया कि आप जो भी कंपनी में जॉब अप्लाई करते हो उसके हिसाब से आपका जो रिज्यूमे है वो टेलर होना चाहिए। अब अगर आपको फ्री टेम्पलेट चाहिए रिज्यूमे बनाने के लिए तो ये तीन वेबसाइट्स मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। इसमें से कुछ वेबसाइट है जिनको मैंने भी यूज़ किया, तो आप यहाँ पे जा सकते हो और यहाँ पे आप फ्री में वेबसाइट इन, इनके जो टेम्पलेट्स हो फ्री में डाउनलोड करके अपने हिसाब से आप अपडेट कर सकते हो, ठीक है। अब लास्ट बात करते हैं इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए। तो अब आपका रिज्यूमे बन गया, सब कुछ बन गया। इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए एक चीज़ का ध्यान रखो आप, इसके लिए अलग से समय मत दो, ठीक है। आपने जितना अभी तक प्रिपेयर किया ना वही चीज़ इंटरव्यू में पूछा जाएगा। तो आपका जो रिज्यूमे है वही आपका क्वेश्चन होता है, इंटरव्यू क्वेश्चन। जैसे ही आप इंटरव्यू देते भी हो किसी कंपनी में तो आप बेसिक चीज़ें जो हैं जैसे कि इंट्रो हो गया, आ, उसके बाद आप कंपनी क्यों स्विच करना चाहते हैं या आप मेरी कंपनी क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, इस टाइप के कुछ जनरल क्वेश्चन होते हैं, आप गूगल पे यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो, उनको आप प्रिपेयर कर लो। और जैसे जैसे आप इंटरव्यू दोगे आपको खुद को सीखने को मिलेगा, आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा और उसके बेसिस पे आप इंटरव्यू में और बेहतर बन सकते हो, ठीक है। तो आप कभी वेट मत करना। और यही चीज़ मैंने यहाँ पे सेम लिखा हुआ है कि जैसे ही आप अबव के स्टेप, ऊपर वाले जितने स्टेप्स वो कंप्लीट कर लोगे, आप जॉब्स के लिए अप्लाई करने लगना। और जो इंटरव्यू है वो एक पार्ट होता है लर्निंग का। आप रिज्यूमे के थ्रू एकदम थॉरो रहना, आपको जो जो रिज्यूमे में लिखा है वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अगेन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि आप पॉडकास्ट, इंटरव्यू एक्सपीरियंस, ये सब चीज़ें देखिए तो वहाँ से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा कि इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है, कैसे पूछा जाता है। और इसके अलावा आप जो बेस्ट वेबसाइट है जो इंटरव्यू क्वेश्चंस प्रिपेयर करने के लिए वो ग्लासडोर है। ग्लासडोर में आई होप आपको पता होगा कि आप किसी भी कंपनी के क्वेश्चंस, इंटरव्यू क्वेश्चंस जाके देख सकते हो। काफ़ी सारे लोग उधर क्वेश्चंस पोस्ट करते हैं इंटरव्यू के, तो वहाँ से आप सीख सकते हो। दूसरा चीज़ लिंक्डइन पे भी वो लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, तो वहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपका हंड्रेड परसेंट ये जो जो रोड मैप है ये कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पर एक कोट है जिसको मैं काफ़ी बार यूज़ करता हूँ कि don't give up, great things take time, be patience. क्योंकि जैसे आप सब ये सब चीज़ें कर भी लोगे, इसके बाद भी गारंटी नहीं है कि आपको एक दिन, दो दिन या एक हफ्ते के अंदर जॉब मिल जाए। चीज़ों में समय लगता है। आप फ्रेशर हो या जॉब स्विच कर रहे हो तो टाइम लगता है, आप टाइम दीजिए, पेशेंस रहिए, नई नई चीज़ें सीखिए, खुद को अपडेट करते रहिए और ट्रस्ट में कुछ समय लगता है बट आपको जॉब ईजिली मिल जाएगा।
तो अब फाइनली बात करते हैं एक data analyst की एवरेज सैलरी कितनी होती है। तो ये डेटा मैंने ग्लासडोर से उठाया और उनके हिसाब से सिक्स लैक्स पर एनम होती है एक data analyst, एक फ्रेशर की सैलरी। और जैसे जैसे आपका ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी सैलरी भी बढ़ेगी। आपकी सैलरी काफ़ी सारे पैरामीटर्स पर डिपेंड करती है और उसके हिसाब से कम या ज़्यादा भी हो सकती है। जो लोग इस वीडियो में यहाँ तक आ गए उनके लिए एक प्रो टिप, अगर आप data analyst के लिए कोई प्रोफेशनल सर्टिफिकेट या फुल कोर्स ढूंढ रहे हैं तो उसके लिए मैं आपको दो सजेशन देता हूँ। सबसे पहला गूगल data analytics का प्रोफेशनल सर्टिफिकेट और दूसरा है आईबीएम डेटा साइंस का प्रोफेशनल सर्टिफिकेट। ये दोनों ही आपको कोर्सेरा की वेबसाइट पर मिल जाएंगे। ये कोर्स आपको काफ़ी हेल्प करेगा आपका फर्स्ट जॉब क्रैक करने में, या अगर आप करियर स्विच कर रहे हो तो उस केस में भी ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please like this video and subscribe to the channel, और आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हो जिनको अपना करियर डेटा साइंस फील्ड में स्टार्ट करना है या स्विच करना है। तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।